हे गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में। तो गाइस आज का हमारा जो टॉपिक है AdSense approval trick and tips, Google AdSense approval 100%। Guys अगर आप ये 14 टिप्स एंड गाइस ये 14 पॉइंट को अगर आप यूज एंड फॉलो कर लेते हो तो डेफिनेटली गाइस आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। तो फर्स्ट गाइस यहाँ पर आता है complete setup and website design. तो आपको क्या करना है, अपनी वेबसाइट को कंप्लीट, मतलब आपको जैसे आपने डोमेन को बाय कर लिया, होस्टिंग को बाय कर लिया, तो आपको होस्टिंग एंड डोमेन को फाइंड करना है, वर्डप्रेस को आपको इंस्टॉल करना है एंड आपको इंस्टॉल करने के बाद आपको जैसे आप हम थीम यूज़ कर लेते हैं, वहाँ पे कुछ प्लगइन्स है उनका यूज़ कर लेते हैं, तो सेटअप अपनी वेबसाइट को आपको सेटअप करके वेबसाइट को कंप्लीट डिजाइन कर देना है। सेकंड पॉइंट यहाँ पे आता है गाइस आपका Create Basic Pages. तो गाइस Basic Pages हमारा आ जाता है यहाँ पे, जैसे आपका अबाउट अस पेज हो गया, कॉन्टैक्ट अस पेज हो गया, प्राइसी पॉलिसी पेज हो गया, टर्म एंड कंडीशन हो गया, डिस्क्लेमर हो गया, साइट मैप हो गया। ये छह पेजेस गाइस आपको कंपलसरी है, आपको बनाना ही है। अगर आपके पास कोई भी वेबसाइट है तो आपको ये छह पेज गाइस बनाना है अपनी वेबसाइट में। अगर आपको गूगल एडसेंस चाहिए तो ये छह पेज गाइस आपको क्रिएट करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका क्रिएट 10 टू 15 पोस्ट। तो आपको अपने वेबसाइट में 10 टू 15 पोस्ट गाइस आपको क्रिएट करना ही होगा। एंड गाइज जो आपका यहाँ पे पोस्ट का जो वर्ड होता है, यानी कि जो लिमिट होगी वो गाइज यहाँ पे 1000 से गाइज ज़्यादा होना चाहिए। तो आपको अपने वेबसाइट में जब भी आप कोई आर्टिकल लिखते हैं तो 1000 वर्ड से गाइज ज़्यादा होना चाहिए आपकी वेबसाइट का जो हम आर्टिकल लिखते हैं उसमें जो लिमिट होती है। तो वर्ड लिमिट भी गाइज आपको क्या करना है, 1000 से एबव होना चाहिए। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे यहाँ पे Quality Content. गाइज ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गाइज अगर हम अपनी वेबसाइट में Quality Content को यूज़ करेंगे, Quality Content को लिखेंगे, तो गाइज हमारे जो यूजर्स हैं वो गाइज दोबारा हमारी वेबसाइट में आएंगे, हमारे आर्टिकल को रीड करने आएंगे। तो Quality Content भी गाइज काफ़ी मैटर रखता है। तो हमें गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए Quality Content को आपको लिखना होगा, कहीं से भी आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका don't publish copy content. Guys मैंने अभी आपको बताया कि कहीं से भी आपको अपने वेबसाइट में कोई पेजेस, कोई आर्टिकल, कोई भी कंटेंट को आपको कॉपी करके नहीं डालना है। इस चीज़ को गाइस आपको ध्यान देना है। कहीं भी कोई एप्लीकेशन, कोई सॉफ्टवेयर से भी आपको जनरेट करके अपने आर्टिकल में पोस्ट आर्टिकल को नहीं लिखना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका don't use copyright images. Guys अभी हमने बात की कि आपको कोई भी कॉपीराइट का कंटेंट नहीं लिखना है। अब गाइस आपको कॉपीराइट इमेज का यूज नहीं करना है। किसी भी वेबसाइट से आपको डाउनलोड करके, गूगल से डाउनलोड करके भी आपको इमेज नहीं डालना है, क्योंकि गाइस काफ़ी सारी ऐसी वेबसाइट है जिससे हमें कॉपीराइट फ्री मिलता है। जैसे गाइस यहाँ पे आता है आपका पिक्सल डॉट कॉम आता है, पिक्साबे आता है, तो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है जिनसे हम फ्री इमेज को यूज करके अपनी वेबसाइट में अच्छे से यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका don't write illegal content. तो illegal content गाइस आपको अपनी वेबसाइट में यूज नहीं करना है, यानी कि गाइस कुछ ऐसे कंटेंट आपको नहीं लिखना है जिससे किसी को भी प्रॉब्लम हो सकती है।
अगर आप ये सब चीज़ें करेंगे तो आपको गूगल एडसेंस गाइज कभी भी नहीं मिलेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका don't use fake and spaim traffic. आप गाइज यहाँ पे अगर आपको गूगल एडसेंस चाहिए तो आपको कोई एप्लीकेशन, कोई सॉफ्टवेयर से आपको अपनी वेबसाइट में ट्रैफिक लेके नहीं आना है। आप चाहे तो गाइज गूगल एडवर्ड का यूज़ कर सकते हैं, वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक होता है, लेकिन किसी सॉफ्टवेयर से, किसी एप्लीकेशन से आपको वेबसाइट में ट्रैफिक लेके नहीं आना है, वो गाइज spaim traffic यहाँ पे माना जाता है। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका write article with supported language. तो गाइज आपको अपनी वेबसाइट में वही लैंग्वेज यूज़ करना है जिस लैंग्वेज को गाइज हम यहाँ पे आसानी से रीड कर सकें। तो ये सब भी आपको यहाँ पे ध्यान देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका use image with alt tag. तो आपको क्या करना है, जब भी हम कोई आर्टिकल लिखते हैं तो जो हम यहाँ पे इमेज डालते हैं तो इमेज का भी गाइज हमें वहाँ पे ऑल्ट टैग देना होता है, यानी कि जो इमेज का नाम है जिसके रिलेटेड आपने आर्टिकल लिखा हुआ है उसके रिलेटेड हम इमेज डालेंगे एंड इमेज का भी गाइज आपको यहाँ पे ऑल्ट टैग का यूज़ करना है। नेक्स्ट पॉइंट गाइज आपका अब यहाँ पे आता है verify your website ownership on Google Search Console. Guys जब हमारी वेबसाइट कंप्लीट हो जाती है, यानी कि जब हम कोई Basic Pages भी कंप्लीट कर लेते हैं और हम आर्टिकल वगैरह भी लिखना शुरू कर देते हैं, पेजेस हमारे कंप्लीट हैं, उसके बाद हम गूगल Search Console में अपनी वेबसाइट को सबमिट करते हैं, साइट मैप को सबमिट करते हैं, यानी कि गाइज हम अपने वेबसाइट को गूगल में सबमिट कर देते हैं। तो आपको अपनी वेबसाइट को गूगल Search Console में वेरीफाई करके साइट को, साइट मैप को सबमिट करना है और वेबसाइट को सबमिट कर देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका apply after getting organic views. तो आपको गूगल एडसेंस को तभी अप्लाई करना है जब आपकी वेबसाइट में ऑर्गेनिक व्यू हो, यानी कि जब हम गूगल में जाके कोई भी कीवर्ड सर्च करते हैं तो आपकी वेबसाइट कहीं ना कहीं पे गूगल में रैंक होना चाहिए, आपके जो आर्टिकल्स हैं, आपके जो कीवर्ड है वो रैंक होना चाहिए, वहाँ से आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक होता है। ऐसा नहीं कि गाइस आपका जो ट्रैफिक है वो फेसबुक से आ रहा है, किसी और प्लेटफॉर्म से आ रहा है, तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पे ध्यान देना है, आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक भी होना चाहिए। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका don't use other ad network. Guys अगर आप गूगल एडसेंस का यूज़ करते हैं, आप गूगल एडसेंस को अप्लाई करते हैं, तो आपको कुछ और अदर नेटवर्क का आपको यूज़ नहीं करना है। आप गाइज आपको सिर्फ गूगल एडसेंस को ही आपको अप्लाई करना होगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट आता है आपका point you are over 18 years old. तो आपकी एज गाइज यहाँ पे 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपका एज 18 से कम है तो आपको गूगल एडसेंस गाइज कभी भी नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ भी गाइज आपको ध्यान देना है। जब भी आप कोई जीमेल आईडी क्रिएट करते हैं तो उससे आप गूगल एडसेंस अप्लाई करोगे तो उसमें जो एज होना चाहिए गाइज वो 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए। तो गाइज अगर आप ये 14 पॉइंट को यूज़ करते हैं, फॉलो करते हैं, तो डेफिनेटली गाइज आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। तो फर्स्ट गाइज आपने मैंने आपको बताया कि complete setup and design your website, second create basic pages, third guys यहाँ पर आता है create 10 to 15 post, next आता है गाइज आप यहाँ पे quality contents, don't publish copy content, don't use copyright images, Don't write illegal content, don't use fake and spaim traffic, write articles with supported language, use image with alt tag, verify your website ownership on Google Search Console, apply after getting organic views, don't use other ad network and guys last आता है यहाँ पे you are over 18 year old. तो ये 14 पॉइंट को गाइस आपको यूज़ करना है और आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना है। तो I hope कि गाइस आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि आपको गूगल एडसेंस अप्रूवल के लिए आपको कौन-कौन से पॉइंट आपको फॉलो करना होगा। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा एंड गाइस फिर मिलेंगे हमें एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।